अरे भई मोदी जी ने 370 अटाईए असी आवाज होगी क्या यहां से नरेंद्र मोदी जी तकावाज जानी चाहिए मेरे साथ तोनों हाज उटाईए हरियाना में विजय के संकल्प की मुठी भीचिए और प्रचन्द आवाज से बोलिए बरात मतागी मंठ पर उपस्तित हरियाना के लोक्रिय मुख्यमंट्री स्रीमान मनहरलाल खट्तर जी भार्चिय जन्ता पार्टी के राश्री महासची और हरियाना के प्रभारी डॉक्टर निल जैन जी हमारे सेज तर्रार युवा प्रदेश अध्यक्ष स्रीमान सुभाग बढ़ाला जी इसी मैदान पर जिनको मैंने भाजपा के अंदर डूद में सक्कर की तरह जो मिल गुल गए है हमारे चौदरी विरेंद्र सिंग जी यहां के लोग प्रियस आंसर रमेज कौतिक जी हमारे सभी बैटे हुए लोग सबा के सदस्य गण वरिष्ट मंत्री गण विदायगन प्रदेश के सारे पदाविकारी जो दाए बाए के मंद पर बैठे हैं और आज जिन्द में इतनी बड़ी संख्या में इतनी धूप में आये हुए प्यारे भाई और बेनों आप सभी को नमस्कार पांच साल पहले इसी मैदान पर मैं सौधरी जबको भादपा का सदस्य बनाने के लिए आया था उसके बाद भी दो बार आया और आज चोथी बार आ रहा हूँ पहली बार आया तब सैसालीज सीटों के साथ भादपा सरकार बनी थी आज आया हूँ मैं आवान करना चाहता हूँ अब की बार पचत्तर सीटों के साथ मनोहरलाल खत्तर सरकार बनाई मित्रो जैन्ची देवी की इस पावन धर्थी पर आकर हमेशा मैं उर्जा प्राप्ट करकर गया हूँ महाभारत साल में जब यूट हुआ महाभारत का तब पांच पांड़ों ने विजै जैन्ची देवी का मंदिर का निर्मान यही भूमी पर कराया था और मनोहर जी हमारे कुछी दिनों में चुनाव की यात्रा शुरू कर रहे इसके पहले ये रेली यही भूमी पर रखी है एक चुनाव के अंदर भी भारतिय जन्ता पार्टी पूर्ण वहुमत के साथ दो तिहाई वहुमत के साथ सरकार बनाएगी इसका मुझे भरोष मैं तो हरियाना में जब-जब राष्टी अध्यक से लादे जोली लेकर आया हरियाना वाचियों ने मेरी जोली बड़े प्यार से कमल के फुलों से भर कर मुझे वापीस भेजा मैं विजान सबा चुनाओं में आया आपने पूर्ण भहुमत की सरकार बना दी मैं लोग सबा में आया इतना प्यार दिया के मोदी जी के नेतृत में तीन सो पाड हरियाना की जंदा ने हमें करा दिया और इस पार भी जब चुना होगा मुझे मालूम है कि वीर भुमी फीर से एक बार मोदी जी को आशिरवाद देगी हमारे मनोहरलाल जी को आशिरवाद देगी मित्रो अभी अभी मोदी जी की सरकार बनी है कहने को तो 75 दिन हुए है मगर जो सरकारे पांच साल में काम नहीं करती है वो काम मोदी जी की सरकार ने 75 दिन के अंदर फुरा करने का काम सबसे बड़ा काम जो सरदार पटे का स्वप्न जा एक पूला देश एक अठंड भारत बने एक रस भारत बने और इसमें धारा 370 भीग नतर धारा 370 देश के मुगुटमनी का सुमीर को कही न कहीं भारत के साथ जूरते हुए रोकने का हिसास हम तो उच्वक भी मानते थे कि कच्च्वीर भारत का बिन अंग है माभारती का मुगुटमनी मगर धारा 370 कही न कहीं एक संदेश देकर जाती थी अभी भी कुछ अधूरा है और 70 साल तक 72 साल तक कॉंग्रेश की सरकारे जो वाट बेंक की लालत में नहीं कर पाई मोदी जी ने 75 दीन के अंदर पूरा करकर धारा 370 को समाब कर तीन सो सटर और पैंटी से हटना भारत की एकता और अखंडिकता के लिए एक बहुत बड़ा मिलका पत्थर अब कोई विग्न नहीं रहा है कस्वीर से लेकर कन्या कुमारी और कामा ख्याक से लेकर कस्तर आज माथार जी आनंदित है कि मोदी जी ने धारा 370 और 35 को हटाए और मैं आज जिनकी रेली से पूरे देश की जन्ता को बताना चाहता हूं कि धारा 370 हटने के बाद जम्मू और कस्मीर के विकास के लिए ले और लंदाग के विकास के लिए जो कोई भी होड़ा था वो हट गया है और मोदी जी के नेत्रुत में ले लंदाग जम्मू कस्मीर ए पूरा क्सेत्र विकास के रास्ते पर आगे बढ़ पढ़ेगा आतांजवाद से मुक्त होगा मित्रो जाड़ा 370 हटाना अपने आप में बहुत बड़ा काम और वो काम वो ही कर सकता है जिसके मन में वोट बैंक की लालच हो और मुझे कर वह है मेरे नेता देश के प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी कभी वोट बैंक की लालच में नहीं पड़े उन्होंने हमेशा फैसले माँ भार्थी के अच्छे के लिए देश के अच्छे के लिए ये और आज 75 दीन के अंदर ही मोदी जी के इस प्राक्रम के कारण 370 इतियाग का हिस्दा बन पड़ी है पहती से इतियाग का हिस्दा बन पड़ी मित्रो ये इतना बड़ा काम मोदी जी ने किया है कई सालों सक सरकारे चले तो भी कोई सोच नहीं सकता था वो मोदी जी ने 312 करते ही 370 वट से 370 को हटाने का काम दरे हैं अभी अभी लाल किले की प्राशीर से नरेंद्र मोदी जी ने Chief of Defense Staff की घोशना कर दी कारगीन के यूशिक के समय से से कटकर टास्क फोर्स ने इसकी सिफारी सी मसरकारे आई गई मगर फैसला नहीं कर पाई कि Chief of Defense Staff तीनों सेनाओं को एकी कुरूट करने के लिए तीनों सेनाओं के कोडिनेशन के लिए यूशिक के समय पर तीनों सेनाओं एक अंग बनकर दुसमन के दांच खटे करे इसलिए Chief of Defense Staff की जरूरत थी मगर बाकी सरकारे नहीं कर पाई कल प्रधान मंत्री मोदी जी ने लाल किले की प्राचीर से घोचना कर दी कर देश को जल ही Chief of Defense Staff मिलेगा मैं मानता हूँ इससे हमारी रखता अक्षमता अनेक धुना बढ़ जाए ठल से ना, नफ से ना और जल से ना अलग-अलग काम करते हैं तो उसकी अलग-अलग सकती तो होती है मगर एक ही Chief of Defense Staff के नित्रुत में तीनों से नाए एक अंग बनकर काम करेगी एक दुस्मन के लिए ब्रध से कम नहीं होगी ब्रज का अगाश सहन करने की किसी दुस्मन में ताकत नहीं होगी मित्रो, ये पचश्चत जिन के अंदर ही प्रधान मंत्री किसान सन्मान नी दी देश के हर किसान के गट्टम के अंदर मोधी जी ने प्रधान मंत्री किसान सन्मान नी दी सिब छोटे किसानों के लिए करा था अब छोटे मजले बड़े सबी किसानों को किसान सनमान निधी पहुँचाने का काम नरेंद्र मोधी सरकार ने हमारे देश के छोटे व्यापारी, छोटे दुकान डाट डिटेल टेडर कभी उनके लिए कोई सरकारोंने नहीं सोता नरेंद्र मोधी सरकार ने यही पतस्तर दिन के अंदर उनकी पैंसन योडना को मंचुरी देकर किसान और व्यापारी छोटा व्यापारी दोनों के बुडावे की जिंता करने का काम किया है सरकार के सपट के साथ ही जल मंत्री जल मंत्राले का गठन किया पानी पीने से लेकर किसान के खेट तक सब जगे पानी की हम जरूरियात मैसूस करते हैं कई इस्तों में ज़्यादा पानी है कई इस्तों में पानी की कमी है इस जल मंता ले सभी प्रकार के पानी के मेनेजमेंट का चीमता करेगा उन्हदियों को जोडने का भी काम करेगा वो किसानों को माइक्रो इरिगेशन के खेतर में भी ले जाएगा वो बारिज के पानी को रोकने का भी काम करेगा वो पानी कमखर्च करने के लिए जागरुपता बढ़ाने का भी काम करेगा वो स्कूलों के अंदर स्वच्छ पानी मिले हर घर के अंदर नलते पानी मिले पांच साल के अंदर इसकी भी चिंदा एजल सक्ती मंत्रा रेकराने वादा और ग्रामीन भारत के अंदर पती लाख करोड का निवे इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में करने का फैसला इनरेंगर मोदी सरकार ने किया है और मचली पालन के लिए बहुत बड़े फैसले लेकर एक अलग विपार प्रठीद करने का काम भारतिय जंता पार्टी की नरेंगर मोदी सरकार ने किया हर्याने के लिए भी बहुत तुट किया है मगर मैं आज यहां आया हूँ हमारे मुख्यमंड्री मनोह लाल जी खटर को सादू वाज दिने के लिए आया हूँ बढ़ाई देने के लिए मैं दावे के साथ के खटरा हूँ कि जो हर्याना जमिनों के व्यापार के लिए जाना जाता था जो हर्याना की सरकारे मिल्डरों के हाथ की कटपुटलियां बली जी जो हर्याना की सरकार में नौकरी एक व्योसाई बन गया था लेन देन का पेसा बन गया था मनोह लाल खटर ने एठी टम के अंदर, हर्याना के अंदर, भ्रष्टाचार को भुद्काल बनाने का काम करें मनो लाल जी, हम तो आपको कब से जान तेखे, आप कुसल संगटक से पार्टी के अंदर संगटन बनाने वाले भ्यक्ति की आपकी छबी थी मगर आपको पार्टी ने मुख्यमंत्री बनाया, आपने ब्रष्टाचार भीम साथन कैसा हो सकता है वो दुनिया को दिखा कर, हर्याने का नाम, पूरे भारस के अंदर, खवरों के साथ लिया जाए ऐसा करने का काम किया है हर्याना जो जाती वास से ग्रसित था एक आता था, तो एक जाती की बात करता था, दूसरा आता था तो जातियों के समू की बात करता था, हर्याना के अंदर मनोहर लाल मुख्यमंत्री ऐसे आये सब लाल जाने के बादे हमारा लाल आया और ऐसा आया कि इसने जाती बात को समार्ट करने जाता नौक्रिया जाती देखकर नहीं दिजाता जी विकास जाती देखकर नहीं किया जाता हर गाउं के अंदर विकास पहुते हर योग के विक्ति को नौक्री मिले जाती के बगर फ्रस्टा जार के बगर आज पचास जार से जाला युवाओं को घर में अपॉइंटमेंट लेटर देने का काम मनोहलाल खटर नहीं एक ट्रांसपर इंगर्स प्री चल दी दी ट्रांसपर करने के लिए लेंडेन होते थे कॉम्पीटर के आदार पर योग्यता के आदार पर ट्रांसपर कराकर मंत्री बनने के बाद एक साल बेह भाया था सारे विदायक और परादिकारियों ने मुझे पकड़ा था कि हमारे कहने से ट्रांसपर नहीं होते मैंने कहा था कि मनोहलाल खटर पहुंसला रखिये जो लायक है उसका ट्रांसपर होने चाहिए भाजपा कारे करता अपने परिवार की बात करते हैं भाजपा ने पूरे हरियाना को अपना परिवार समझना चाहिए और मनोहलाल खी ने इसी तरह देखाम करता है कैरोसिन मुक्त राज्य मैं गुजराच से आता हूँ आज भी पूरा गुजराच केरोसिन मुक्त राज्य नहीं हुआ है मनोहलाल जी के नेत्रुतों में हरियाना केरोसिन मुक्त राज्य बन चुका है बहुत बड़ी इंफ्लस्टी ब्रस्का जार को उखाड फेंगा और एट्वी सिसन के हर माइने में बहुत अच्छे काम है महिलाओ के पूलिस्ताने जब खटर सरकार बनी दो से आज दो से बढ़कर 31 महिलाओ के पूलिस्ताने बने है महिलाओ के लिए बस की सेवाए एक भी नहीं थी आज 181 रूप सिर्फ और सिर्फ माताओ मेहनों के लिए चालू करने का काम इमनों हलाओ खटर ने किया है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ लिंग अनुपाज 871 पर था बेश में सब से नीचे था पांस साल के अंदर लिंग अनुपाज 871 से बढ़कर 918 बने है बेश में सब से उपर बड़े मैदानी राज्यों में जरियाना का है मित्रों ओनलाइन ट्रांसपर सुन्य थी आज 25,000 लोगों की ओनलाइन ट्रांसपर हो चुकी है आज आज आ वरकर को 500 रुपया मिलता था आज 4,000 रुपया मिलता है आंगनवाडी सहाय को 500 मिलता था 10,280 रुपया 70 सरकार देती है मिनी आंगनवाडी काड़े कर्शा को भी 10,000 रुपया देती है और सहीद और परिवारों की मदद के लिए सहीनिक और हैसे सहीनिक बलके परिवारों को 20,000 रुपया मिलता था एक धीर भूमी के मुख्यमंत्री ने 20,000 को बढ़ा कर 50,000,000 रुपये तस सहीद के सन्मान के देले साकां किया है प्रतीव एक्ति आए जो राज्य कैसा चलता है उसकी ठ्योतक होती है पहले प्रतीव एक्ति आए एक लाग पैतालीस जार रुपया थी और आज एक लाग पैतालीस जार से बढ़कर 2,26,644 रुपया करने का काम मनोहर खटर की सरकार मुद्ध है हर्याना के अंदर 24 घंटा बिजली स्वप्न थी आज आज जिले और 4,000 गाओं में 24 घंटा बिजली पहुँच चुकी है मित्रो किसान को गन्ने गेहू बाजरा सुरद मुठी लगबद दो दो गुना समर्थ अंगुल्या देने का काम मनोहर लाल खटर सरकार ने किया है प्रती व्यक्ती दूश की खपथ जो सूप को दर्शाती है पहले साथ को 47 ग्राम था अब एक लिटर से ज्यादा पतीस पतीसत की बरोतरी मनोहर लाल खटर की सरकार ने किया है और बिजली पर सर्चाज सरकार का 77 पैसे से एक रुप्य बतीस पैसे तक था आज 77 और एक बतीस की जटा कर 37 पैसा सिर्फ बिजली पर सर्चाज करने का काम मनोहर लाल खटर की सरकार ने किया है मिद्रो नीचे आपने मनोहर लाल खटर की सरकार बनाई और उपर मोदी जी की सरकार बनाई और मोदी जी का हर्याने के लिए जो प्यार है वो कोई छीपा प्यार नहीं है मोदी जी हरियाने को अपना राज्य मानते हैं हरियाने के विकास में जाने हैं मैं जिब जीन की बात करता हूँ जोद्री साब यहां बेटे है चोशट फूट का दिन बंदू छोटू राम की मूर्ति का आवार नावरन करने का काम हिसार के अंदर बहुत जल्दी एवियेशन सेवाए एरपोर्ट सुरू होना जा रहा है और हिसार भारत के सबसे बड़े एरपोर्ट के रुप में विक्सिधो इस तरह से दो सो करोड के निवेश के साथ हिसार एरपोर्ट को बनाए 35 सिलोबिता लंबी जीन हाथी रेल लाइन और 900 करोड उपया उस पर लगाया जीन रिंग रोड बाइपास का निर्मान पुरा होने वाला है जो पिछले 20 साल में नहीं हुआ ये 3 साल के अंदर पुरा हुगा जीन से सोनीपत तक ग्रीन फिल हाईवे का निर्मान कुठी दिनों में शुरू होने वाला है 509 करोड की लागत से पुराने सोनीपत जीन तक जुड़ी हाईवे को फोर लेंग करने का काम भी हाथ के भेलिया है जीन से पानीपत और जीन से दिल्ली रेल लाइन का इलेक्रिफिकेशन भी सुरू हो चुका है एक ही साल के अंदर इलेक्रिफिकेशन समाप्त हो जाएगा जीन से बठिनना तक की रेल लाइन भी इलेक्रिक लाइन बनने वाली है जीन सहर में तीन बड़े ओवर ब्रीज बनाने का काम सुरू हो गया है आप बॉर्ट डालोगे सब तक उस पर से आपकी घाड़ी जाए इस प्रकार की व्यवस्ता करने का काम है दो अंडर प्रास बनाए हैं और 400 करोड की लागत से जीन में पाने लाने के लिए कैनाल का निर्मान भी सुरू हो चुका है मित्रोग जीन सहर में नए बच्चन का काम पुरा हो गया है स्टेट हाइवेज 10 का निर्मान 135 किलोमिटर जो जीन परवाला अध्रोहा अदमपूर और भादरा को जोड़ता है वो भी सुरू हो चुका है और हौकी स्टेडियम का निर्मान भी 10 करोड के रूपे से जीन के अंदर इसीक शेतर के अंदर सुरू करने का काम किया है लगभग 600 से ज्यादा युवाओं को नौकरी भी दी है और प्रधान मंत्री जी ने सबसे बड़ा काम किया है हर्याने के लिए दिल्ली के खजाने खोल दी कॉंग्रेश के सारे नेशा और चोटा लाइन संप्री उसको मैं पूछना चाहता हूँ जब आपकी सरकारे होती थी कितना रुप्या हर्याने को मिलता था भई हिसाब लेकर चुनाव के मेडान में जाएए मनोव लाल जी आँखड़े लेकर जाएंगे हम आँखड़े लेकर जाएंगे 13 फाइनांस कमिशन जा हुडा की सरकार भी केज़र में कॉंग्रेश की सरकार दोनों जगे कॉंग्रेश की सरकार थी और पांच तालवे 13 फाइनाइस कमिशन में आपने 22,000 करोड रुपया दिया जोर से बोलो धिन्द वालो कितना दिया मैं फिर से बोलता हूँ 22,000 करोड रुपया कॉंग्रेस ने दिया था 22,000 करोड जोर से बोलो कितना दिया नरेंद्रमोदी सरकार और खटर सरकार आई 14 वे भी सायोग में 14 से 19 सब 22,000 करोड से बढ़ा कर 58,000 करोड रुपया हरियाना को दे दे का काम ये फार्जी जन्दा पांच पांच लगबग लगबग धाई गुने से ज्यादा पैसा दिया पर इससे पूरे हरियाना के रोड, रस्ते, गाम, सहर सब को आगे बढ़ाने का काम किया है मित्रो मेरे पास इतना लंबा चुची है पूरे हरियाने का पड़ू तो साथ दिन तक मुझे भागवत सब्ता बिठानी पड़े मगर मेरी चुची खतम नहीं मित्रो हरियाना के अंदर भार्तिय जंता पार्टी की दोनों सरकारे नरेंद्र मोदी जी और मनो अलाल खक्तर ने विकास को दीन दूनी राज स्वगुनी आगे बढ़ाने का काम किया है और अभी अभी स्री नरेंद्र मोदी के नेश्रुत में पड़ान मंत्री जी की द्रड इश्चा सक्ति के कारट जो धारा 370 को हटाने का काम हुआ है मैं मानता हूँ हर्याणा के सहीदों को इससे बड़ी कोई स्रड्डान जली हो ही जई सक्ति मित्रो हो ही इस वीर भूमी के जितने जवान माभारती की सेवा करते हुए रक्षा करते हुए सहीद हुए वो सब को स्रड्डान जली देने का काम अपने काम से फुल की नहीं अपने काम से स्रड्यान जली देने का काम प्रधान मंद्री नरेंद्र मोधी जिने किया है मित्रो आज अटल जी का पुन्यति थी सोला अगस एक साल आज हुनका समाप्त हुआ है अटल जी की आत्मा जहां पर भी होगी स्री नरेंद्र मोदी को रदय से आसिरवाद देती होगी कि 370 आपने हटाने का काम किया जो मैं अजूरा छोड़ करता है मित्रो आज मैं जीन के अंदर चौधरी साफ को सामिल कराने के लिए आया था चौधरी साफ भाजपा के अंदर इतने गूल मिल गए कि कॉंग्रेस वालों को परेशानी होती है कि चौधरी साफ को क्या हुआ है मैं उनको कहना चाता हूँ परेशान मत हो भाजपा में जो अच्छे लोग आते हैं सभी का हम स्वागत भी करते हैं और सन्मान भी करते हैं नित्रो आज मैं यहां आया हूँ मौका तो जीन की रेलिका है इस मौके का फाइदा उठाकर हर्याने के हर मस्ताता को मैं हाज छोड़ कर प्राजना करने आया हूँ कि इस पार हमें सहिताली सीट नहीं चाहिए सहिताली सीट आपने दी हमपर बड़ा उपकार कर दिया मगर इस पार सहिताली सीट नहीं चाहिए पचस्तर सीट मिलेगी तभी भार्थिय जन्ता पार्टी का विजय माना जाए। साल दे दीजे हर्याना वासी को मालूम पढ़ जाएगा कि भाजपा की सरकारे कैसे चलती है ऎगले 5 साल में बुू ली दोड़ने का काम, मसभूत नीव दोड़ने का काम पांक साल में भासपा सरकार ने खटा श्रकार ने किया है एक नीव पर एक बुलंद हिमारत बनाई है जो बुलंदह ऑनारत हे इएरत इतनी उंची हो वहां से सिज़ा कस्मीर दिखाई पड़े इतनी बुलन दिमारत बनाने। दो तिहाई पहुमत से जिताएंगे। नरेंद्र मोदी जी को तीन सो सक्तर और पेंटी से अठाने के लिए धन्यवाद करने के लिए हाज उपर उठाईएंगे। मुठी भिजिए और प्रचंड आवाज से बोलिए बरत मता की। बरत मता की। बंदे। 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 झाल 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 झाल